हे गाईज वेल्गम बैक तो माई चैनल दोस्तो फाइनली मीवी ने अपने मीवी ड्यूपोर्ड एफ 60 को लॉंच कर दिया है और आप लोगों पता ही होगा इन येबर्ट के बारे में इनका लॉंचिंग प्राइस था 999 रुपे और लॉंचिंग प्राइस के बाद अभी तो आज कि पर गथे में ने सुचा कूं ना इन दोनों के बीच में काम्री जन करके आप लोगों को कॉन से बाइस रहेगा दोस्तों दरहёसल आज हम कंपयर करेंगे इनकी बैटरी लाइफ को कि बैटरी इन कहले हैं इसे का साथ ड्रई़र साइज आप लोगों कार इन में का मेरी आप लोगों से पस एक चोट इसी रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो में लाश्ट तक बने रहना तो वीडियो शूर करने से पहले तो शेली दूस्तो आगे कि इस वीडियो में कमपैरिजन को करते हैं स्टार्ट और हम कमपैरिजन करेंगे इनकी बैट्री लाइफ को इनमें जो जो फीचर्स दिये गए हैं उनको सबसे पहले कमपैर करते हैं डिजाइन को अगर डिजाइन वाइस देखा जाए तो भाई मुझे तो मीवी के जो एरबर्ड से वो काफी पसंद आ रहे हैं क्योंकि इनका डिजाइन जो है वो काफी जदा प्रीमियम है और मेने ब्लैक वाले ओर्डर भी कर दिये हैं एज कंपेर टू बोट एरडोप्स वन फाइप बोट एरडोप्स वन फाइप का डिजाइन मुझे अच्छा नहीं लगा मीवी का डिजाइन मुझे काफी अच्छा लगा है अगर तो बात किजाए बैटरी लाइफ की तो मीवी में आप लोगों को 50 आर्स की बैटरी है अगर बैटरी कैपसिटी की बात करें तो 300 mh की बैटरी आप लोगों को मिल रही है जो चार्जिंग टाइम मिल रहा है वो लगबग डेट घंटे का मिल रहा है तो बैटरी के मामले में मीवी ड्यूपोर्ट्स F60 आगे निकल जाते हैं बोट एरडोप्स 115 से वहीं दोस्त बोट का जो इयरबड है उसमें आप लोगों को जो गेमिंग मोड है वो थोड़ा से एडवांस लेविल का देखने को मिलेगा ऐस कंपेर टू मीवी तो यहां पर अगर गेमिंग मोड की बात की जाए तो बोट इसमें आगे निकल जाता है अगर ड्रैवर्स की बात करें तो मीवी में आप लोगों को 12 mm की ड्रैवर्स मिलेगे महीं बोट में आप लोगों को 13 mm की ड्रैवर्स मिलेंगे तो ड्रैवर साइज बड़ा होने से बेस का जो लेविल है वो आप लोगों बोट में थोड़ा सा एक्स्ट्रा सुनाई दे सकता है अगर दोस्तों बात की जाए क जागिन तो क्योंकि स्वाले क्योंकि क्योंकित क्योंकि डाटके तो क्यों में आप लोगों से पटर देखने भाल जोड़े हैं और बोट में आप लोगों को Bluetooth 1.0 5.2 का support देखने को मिलने वाला है अगर दोस्तों बात की जाए connectivity range की तो दोनों में यह आप लोगों को connectivity range यह वो 10-10 meter की देखने को मिल जाएगी लेकिन दोस्तों बोट में आप लोगों को wake and pair का option देखने को मिलेगा यानि कि जैसे ही आप अपने earbuds के case को open करोगे आपके जो earbuds है वो आपके phone से automatically connect हो जाएगे उनको कोई भी pair करने की ज़रूरत नहीं आप लोगों को पड़ेगी लेकिन मीवी में आप लोगों को pair करने की ज़रूरत पड़ेगी तो यह feature extra एक बोट में आप लोगों को मिल रहा है वही दोस्तों दोनों earbuds में आप लोगों को touch controls मिल जाएंगे आप इनसे calls को pick कर सकते हो Google Assistant high Siri को operate कर सकते हो, calls को end कर सकते हो, volume को कम ज़्यादा कर सकते हो, अपने गाने को change कर सकते हो तो touch controls आप लोगों को दोनों earbuds में मिल जाएंगे वही दोस्तों IPX4 की rating दोनों earbuds में आप लोगों को मिलने वाली है, यानि कि यह waterproof भी होने वाले हैं अगर price की बात करें तो दोनों earbuds का जो price है, जब मैं यह video बना रहा हूँ तो 1300 इंडियान में रुपे हैं दोनों का ही price, अगर आप अब check करोगे तो इनका price up-down हो भी सकता है लेकिन दोनों का ही price अभी तो भाई फिलाल सेम है तो अब बात आती है कि दोनों में से आप लोगों को कौन से बट के साथ जाना चाहिए तो दोस्तों गर बात की जाए battery की तो battery में मीवी के earbud जो है वो आगे निकल जाते हैं call quality में आप लोगों को better देखने को मिल जाती है otherwise सारे feature boat की तरह यह boat में आप लोगों को wake and pair का option देखने को मिल जाता है और एक gaming mode आप लोगों को थोड़ा सा advance level का देखने को मिल जाता है भाई मैं तो ज़्यादा gaming नहीं करता तो मैं तो मीवी के साथ जाऊंगा अगर आप ज़्यादा gaming करते हो तो आप लोग boat के साथ जा सकते हो लेकिन याद रखना इनमें आप लोगों को battery life थोड़ी सी कम मिलेगी आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिन